पहलवान की ढोलक। सर्दियों में अमावस की रात ठंडी और काली होती है। मलेरिया और हैजे से पीड़ित गाँव भयग्रस्त शिशु की तरह थर थर काँप रहा था। गाँव की झोपड़ी से कराहने और कह करने की आवाज़, हरे राम, हे भगवान, की टेर अवश्य सुनाई पड़ती थी। कुत्तों में परिस्थितियों को ताड़ने की एक विशेष बुद्धि होती है। वे दिन भर रात के घूरों पर गठरी की तरह सिकुड़कर मन मारकर पड़े रहते थे। संध्या या रात्रि को सब मिलकर रोते थे। रात्रि अपनी भीषणता के साथ चलती रहती और उसकी सारी भीषणता को ताल ठोक कर ललकारती रहती थी, सिर्फ़ पहलवान की ढोलक। संध्या से लेकर प्रातः तक एक गति से बचती रहती। चटधा, गिडधा, चटधा, चटाक चटधा, यानी उठाकर पटक दे। यही आवाज़ संजीवनी शक्ति भरती रहती थी। यूँ तो वह कहा करता था, लुट्टन सिंह पहलवान को होल इंडिया भर के लोग जानते हैं, किंतु उसकी होल इंडिया की सीमा शायद एक ज़िले की सीमा के बराबर ही हो। लुट्टन के माता-पिता उसे नौ वर्ष की उम्र में ही अनाथ बनाकर चल बसे थे। सौभाग्यवश शादी हो चुकी थी। विधवा सास ने पाल पोस कर बड़ा किया। बचपन में वह गाय चराता, दूध पीता और कसरत किया करता था। गाँव के लोग उसकी सास को तरह-तरह की तकलीफ़ दिया करते थे। लुट्टन के सिर पर कसरत की धुन लोगों से बदला लेने के लिए ही सवार हुई थी। जवानी में कदम रखते ही वह गाँव में सबसे अच्छा पहलवान समझा जाने लगा। सब उससे डरने लगे। वह कुश्ती भी लड़ता था। एक बार वह दंगल देखने श्याम नगर मेला गया। पहलवानों की कुश्ती और दांव पेच देखकर उससे रहा नहीं गया। जवानी की मस्ती और ढोल की ललकारती हुई आवाज़ ने उसकी नसों में बिजली उत्पन्न कर दी। उसने बिना कुछ सोचे समझे दंगल में शेर के बच्चे को चुनौती दे दी। शेर के बच्चे का असली नाम था चाँद सिंह। दंगल और शिकार प्रिय श्यामनगर के वृद्ध राजा साहब उसे दरबार में रखने की बात कर ही रहे थे कि लुट्टन ने शेर के बच्चे को चुनौती दे दी। नामी पहलवान चाँद सिंह पहले तो किंचित उसकी स्पर्धा पर मुस्कुराया, फिर बाँस की तरह उस पर टूट पड़ा। दर्शकों में खलबली मच गई। पागल है पागल है, मरा, ए, मरा मरा।
पर वाह रे बहादुर, लुट्टन बड़ी सफ़ाई से आक्रमण को संभाल कर खड़ा हो गया और पैंतरा दिखाने लगा। राजा साहब ने कुश्ती बंद करवा दी और लुट्टन को पास बुलाकर समझाया। उसके साहस की प्रशंसा करते हुए दस रुपए देकर कहने लगे, जाओ, मेला देखकर घर जाओ। नहीं सरकार, हम लड़ेंगे। हुक्म हो सरकार, दुहाई सरकार, पत्थर पर सिर पटक कर मर जाऊँगा। हमें लड़ने का हुक्म दे सरकार। वह हाथ जोड़कर गिड़गिड़ा रहा था। भीड़ अधीर हो रही थी। बाजे बंद हो गए थे। दर्शकों की मंडली उत्तेजित हो रही थी। कोई कोई लुट्टन के पक्ष में चिल्ला उठता था। उसे लड़ने दिया जाए। अकेला चाँद सिंह मैदान में खड़ा व्यर्थ मुस्कुराने की चेष्टा कर रहा था। पहली पकड़ में ही अपने प्रतिद्वंद्वी की शक्ति का अंदाज़ा उसे मिल गया था। विवश होकर राजा साहब ने अनुमति दे दी। लड़ने दो। बाजे बजने लगे। दर्शकों में फिर उत्तेजना फैली। कोलाहल बढ़ गया। मेले के दुकानदार दुकान बंद करके दौड़े। चाँद की जोड़ी, चाँद की कुश्ती हो रही है। चटधा, गिड़धा चटधा, गिड़धा। दोनों युवक पहलवान पैतरा भरने लगे। भारी आवाज़ में एक ढोल जो अब तक चुप था, बोलने लगा, ढाक ढिन्ना ढाक ढिन्ना। अर्थात वाह पट्ठे वाह पट्ठे। लुट्टन को चाँद ने कस कर दबा लिया था। लुट्टन की आँखें बाहर निकल रही थीं। उसकी छाती फटने को हो रही थी। सभी चाँद को शाबाशी दे रहे थे। लुट्टन के पक्ष में सिर्फ़ ढोल की आवाज़ थी, जिसकी ताल पर वह अपनी शक्ति और दांवपेच की परीक्षा ले रहा था, अपनी हिम्मत को बढ़ा रहा था। अचानक ढोल की एक पतली आवाज़ सुनाई पड़ी। धाक धिना, तिरकट तिना, धाक धिना, तिरकट तिना। लुट्टन को स्पष्ट सुनाई पड़ा। ढोल कह रहा था, दाव काट, बाहर हो जा, दाव काट, बाहर हो जा। लोगों के आश्चर्य की सीमा न रही। लुट्टन दांव काट कर बाहर निकला और तुरंत लपक कर चाँद की गर्दन पकड़ ली। लुट्टन ने चालाकी से दांव और ज़ोर लगाकर चाँद को ज़मीन पर दे मारा। धिक धिना धिक धिना, अर्थात चित्त करो चित्त करो। लुट्टन ने अंतिम ज़ोर लगाया, चाँद सिंह चारों खाने चित्त हो गया।
धा गिड़ गिड़, धा गिड़ गिड़, अर्थात वाह बहादुर वाह बहादुर। जनता यह तय नहीं कर सकी कि किसकी जय ध्वनि की जाए। फलतः अपनी अपनी इच्छा अनुसार किसी ने माँ दुर्गा की, किसी ने महावीर जी की, कुछ ने राजा श्यामनंद की जय ध्वनि की। अंत में सम्मिलित जय से आकाश गूंज उठा। उसी दिन से लुट्टन सिंह पहलवान की कीर्ति दूर दूर तक फैल गई। पौष्टिक भोजन और व्यायाम तथा राजा साहब की स्नेह दृष्टि ने उसकी प्रसिद्धि में चार चाँद लगा दिए। कुछ वर्षों में ही उसने एक एक कर सभी नामी पहलवानों को मिट्टी सुंघाकर आसमान दिखा दिया। उसके बाद वह राज दरबार का दर्शनीय जीव ही रहा। मेलों में वह घुटने तक लंबा चोगा पहने अस्त व्यस्त पगड़ी बांधकर मतवाले हाथी की तरह घूमता चलता। बल और शरीर की वृद्धि के साथ साथ उसकी बुद्धि घटकर बच्चों की बुद्धि के बराबर ही रह गई थी। दंगल में ढोल की आवाज़ सुनते ही वह अपनी भारी भरकम शरीर का प्रदर्शन करना शुरू कर देता था। उसकी जोड़ी तो मिलती नहीं थी। यदि कोई उससे लड़ना भी चाहता तो राजा साहब लुट्टन को आज्ञा ही नहीं देते। बूढ़े राजा साहब उसे देख देख कर मुस्कुराते रहते। यूँ ही पंद्रह वर्ष बीत गए। पहलवान अजय रहा। वह दंगल में अपने दोनों पुत्रों को लेकर उतरता था। दंगल में दोनों को देखकर लोगों के मुँह से अनायास ही निकल पड़ता। वाह रे, बाप से भी बढ़कर निकलेंगे ये दोनों बेटे। दोनों ही लड़के राज दरबार के भावी पहलवान घोषित हो चुके थे। अतः दोनों का भरण पोषण दरबार से ही हो रहा था। वृद्ध राजा साहब स्वर्ग सिधार गए। नए राजकुमार ने राज्य कार्य अपने हाथ में ले लिया। दंगल का स्थान घोड़ों की रेस ने ले लिया। पहलवान तथा दोनों भावी पहलवानों का दैनिक भोजन व्यय सुनते ही राजकुमार ने कहा, टेरिबल। पहलवान को साफ़ जवाब मिल गया। राजदरबार में उसकी आवश्यकता नहीं। उसी दिन वह ढोलक कंधे पर लटकाकर अपने पुत्रों के साथ अपने गाँव लौट आया। गाँव वालों ने गाँव के एक छोर पर झोपड़ी बाँध दी।
वहीं रहकर वह गाँव के नौजवानों और चरवाहों को कुश्ती सिखाने लगा। खाने पीने का खर्च गाँव वालों की ओर से बंधा हुआ था। सुबह शाम वह स्वयं ढोलक बजाकर अपने शिष्यों और पुत्रों को दांव पेच सिखाया करता था। गाँव के किसान और खेतीहर मजदूरों के बच्चे भला क्या खाकर कुश्ती सीखते। धीरे धीरे पहलवान का स्कूल खाली होने लगा। अकस्मात गाँव पर वज्रपात हुआ। पहले अनावृष्टि, फिर अन्न की कमी और फिर मलेरिया और हैजा ने मिलकर गाँव को भूनना शुरू कर दिया। गाँव प्रायः सोना हो चला था। घर के घर खाली हो गए थे। रात्रि की विभीषिका को सिर्फ़ पहलवान की ढोलक की ललकार चुनौती देती रहती थी। अवश्य ही ढोलक की आवाज़ में न तो बुखार हटाने का कोई गुण था और न महामारी का सर्वनाश करने की गति को रोकने की शक्ति ही। पर इसमें संदेह नहीं कि मरते हुए प्राणियों को आँख मूंदते समय कोई तकलीफ़ नहीं होती थी। मृत्यु से वे डरते नहीं थे। जिस दिन पहलवान के दोनों बेटे क्रूर काल की चपेट में आए, असह्य वेदना से छटपटाते हुए दोनों ने कहा, बाबा, उठा पटक दो वाला तान बजाओ। चटाक चड्ढा चटाक चड्ढा। सारी रात ढोलक पीटता रहा पहलवान। बीच बीच में पहलवानों की भाषा में उत्साहित भी करता था। मारो बहादुर। प्रातःकाल उसने देखा कि उसके दोनों बेटे ज़मीन पर निस्पंद पड़े हैं। दोनों पेट के बल पड़े हुए थे। एक ने दांत से मिट्टी खोद ली थी। एक लंबी सांस लेकर पहलवान ने मुस्कुराने की चेष्टा की थी। दोनों बहादुर गिर पड़े। उस दिन पहलवान ने राजा श्यामानंद की दी हुई रेशमी जांघिया पहन ली। सारे शरीर में मिट्टी मलकर थोड़ी कसरत की। फिर दोनों पुत्रों को कंधों पर लादकर नदी में बहा आया। लोगों ने सुना तो दंग रह गए। कितनों की हिम्मत टूट गई। किंतु उस रात पहलवान की ढोलक की आवाज़ प्रतिदिन की भांति ही सुनाई पड़ी। लोगों की हिम्मत दुगनी बढ़ गई। संतप्त लोगों ने कहा, दोनों पहलवान बेटे मर गए, पर पहलवान की हिम्मत तो देखो, क्या कलेजा है। चार पाँच दिनों के बाद एक रात ढोलक की आवाज़ नहीं सुनाई पड़ी। ढोलक नहीं बोली।
ढोलक लुढ़की पड़ी थी। सियारों ने ढोलक को भोज्य पदार्थ समझकर उसके चमड़े को फाड़ डाला था। पहलवान पेट के बल लेटा पड़ा था। निष्प्राण। लुट्टन सिंह किसी चुनौती के सामने भी चित्त नहीं हुआ।